एलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू ग्रेजी ट्रॉनिक्स इस वीडियो में हम ब्लूटूथ मॉड्यूल के बारे में देखेंगे ब्लूटूथ मॉड्यूल HC05 क्या होता है इसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन इसका पिन आउट और इसे और्डूइनो के साथ में किस तरह से इंटर्फेस किया जाता है ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखेंगे कि ब्लूटूथ मॉड्यूल HC05 क्या होता है ब्लूटूथ मॉड्यूल HC05 एक ऐसा मॉड्यूल है जिसका यूज करके आप और्डूइनो को अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकते है इसका मतलब ये है कि आप और्डूइनो से कनेक्ट LED या फिर मोटर को अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकते है अब इसके बाद में हम Bluetooth module HC05 का technical specification देखेंगे HC05 5V पर काम करता है और इसका operating current 30mA होता है और इस Bluetooth module की range 100m तक होती है इसका मतलब कि आप इस module का use करके 100m तक communicate कर सकते हो और इसे Arduino के साथ में serial communication के थूँ इंटरफेस किया जाता है अब इसके बाद में हम Bluetooth module HC05 का pinout देखेंगे इसमें सबसे पहले enable pin रहती है और इस pin का use data mode और 80 command mode में toggle करने के लिए किया जाता है अगर हम इस pin पर high output देंगे तब Bluetooth module 80 command mode में काम करेगा और अगर हम इसे low output देंगे या फिर इसे connect नहीं करेगे तब Bluetooth module data mode में काम करेगा इसके बाद इस module में VCC pin रहती है जिसमें 5V का supply दिया जाता है और इसके बाद ground pin रहती है जिसे ordino की ground pin से connect किया जाता है और इसके बाद इस module में TX pin रहती है जिसे ordino की RX pin से connect किया जाता है और इसमें RX pin रहती है जिसे ordino की TX pin से connect किया जाता है और इसके बाद Bluetooth module में state pin रहती है जिसका use Bluetooth module की condition को check करने के लिए किया जाता है अब इसके बाद में हम ordino के साथ में Bluetooth module को interface करेगे सबसे पहले मैं Arduino लूँगा और इसके बाद मैं breadboard लूँगा इसके बाद मैं breadboard पर Bluetooth module को इस तरह से लगा दूँगा इसके बाद मैं Bluetooth module की 5V की pin को Arduino की 5V की pin से connect करूँगा इसके बाद मैं Bluetooth module की ground pin को Arduino की ground pin से connect करूँगा इसके बाद मैं Bluetooth module की TX pin को Arduino की RX pin से connect करूँगा अब इसके बाद मैं और्टूथ मॉडियों की RX pin को Arduino की TX pin से connect करूँगा अब इसके बाद मैं Arduino की Pin number 10 से LED को इस तरह से connect करूँगा हमारा circuit connection पूरा हो चुका है अब हमें Bluetooth module के लिए Arduino को program करना है इसके लिए मैं सबसे पहले Arduino IDE open करूँगा यहाँ पर मैं सबसे पहले define statement का use करके LED को pin number 10 से define करूँगा इसके बाद मैं void setup के अंदर सबसे पहले serial.begin function का use करके Arduino और Bluetooth module के बीच serial communication को start करूँगा और इसके बाद मैं pin mode function का use करके LED को output declare करूँगा इसके बाद मैं void loop के अंदर लिखूँगा if serial.available is greater than 0 character data equal to serial.read if data equal to 0 digital right LED low if data equal to 1 digital right LED high delay 10 तो यह प्रोग्राम कुछ इस तरह से रहूँगा कि अगर हम अपने smartphone से Bluetooth module को zero data send करेंगे तब LED off रहेगा और अगर हम smartphone से Arduino को data one भेजेंगे तब LED on हो जाएगा अब मैं इस program को Arduino में upload कर लूँगा और यहाँ पर मैं serial bluetooth terminal app को open करूँगा और इसके बाद मैं device में जाऊँगा और आप यहाँ पर जैसा की देख सकते है Bluetooth module HC05 का नाम यहाँ पर display हो रहा है अब मैं इस पर click करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते है हमारा smartphone Bluetooth module HC05 से connect हो रहा है और यह connect हो चुका है तो आप जैसा की देख सकते है जब मैं यहाँ से one send करता हूँ तब LED on हो जाता है और जब मैं यहाँ से zero send करता हूँ तब LED off हो जाता है तो फ्रेंड्स इस तरह से आप Arduino के साथ में Bluetooth module को interface कर सकते है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को like कीजिए और अगर आप Arduino की programming को basic से सीखना चाहते है तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe करके bell icon को दबा दीजिए वीडियो को आखरी तक देखने के लिए thank you so much